आज हम सब क्लास ट्वेल्थ के Economics chapter 2 जिसका नाम है कंज्यूमर बिहेवियर, यानी कहने का मतलब हो जाएगा उपभोक्ता के व्यवहार का सिद्धांत। चैप्टर 2 के उपभोक्ता के व्यवहार के सिद्धांत के बारे में पढ़ेंगे। ये आपका पार्ट 1 होगा, याद रखिएगा ये आपका पार्ट होगा, क्योंकि इसी चैप्टर में आपको डिमांड के बारे में पढ़ना है और डिमांड काफी महत्वपूर्ण टॉपिक हो जाता है, इसीलिए उसके लिए एक अलग से वीडियो तैयार किया गया है। तो हम लोग आज पढ़ेंगे चैप्टर 2 के फर्स्ट पार्ट को पढ़ेंगे। तो सबसे पहला सवाल यही है कि उपभोक्ता क्या है। उपभोक्ता यानी कंज्यूमर, याद रखिए उपभोक्ता यानी कंज्यूमर है क्या, याद रखिएगा कंज्यूमर है क्या। क्या है कंज्यूमर? तो कहा गया कि उपभोक्ता उस व्यक्ति को कहा जाता है, उपभोक्ता उस व्यक्ति को कहा जाता है जो विभिन्न वस्तुओं और सेवाओं को क्या करेगा, या तो उपभोग करेगा नहीं तो उनका उपयोग में लाता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, उपभोक्ता कहा जाता है। जैसे आप बाजार जाते हैं और बाजार जाइएगा तो जाहिर सी बात है कि आप अपने उपभोग यानी उपयोग के लिए सामान्य वस्तुएं जब खरीदिएगा तो आप एक तरह से क्या हो जाएगा, कंज्यूमर हो जाएगा, उपभोक्ता कहलाइएगा। अब दूसरा सवाल उठता है कि उपभोक्ता संतुलन क्या होता है। संतुलन, उपभोक्ता संतुलन क्या हो जाएगा, तो अपनी सीमित आय को, अपनी सीमित आय को विभिन्न, विभिन्न यानी डिफरेंस, डिफरेंस बोल सकते हैं, तो विभिन्न यानी अलग-अलग वस्तुओं और सेवाओं पर आपके पास जो आय है उस आय को अलग-अलग वस्तुओं और सेवाओं पर इस प्रकार व्यय, व्यय, व्यय का मतलब क्या हो जाएगा, खर्च करना। व्यय का मतलब क्या हो जाएगा, खर्च करना। खर्च करे कि उसे अधिकतम उपयोगिता, यूटिलिटी प्राप्त हो। उपयोगिता यानी यूटिलिटी उससे क्या हो, प्राप्त हो, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, यही स्थिति जो है वो उपभोक्ता संतुलन कहलाती है। तो ये दोनों सवाल आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब देखते हैं आगे तीसरा सवाल क्या है। तो कहा गया है कि अलग-अलग अर्थशास्त्री ने अलग-अलग अपनी अपनी अवधारणाएं दी हैं। तो कौन-कौन सी अवधारणाएं हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो सैमुअल्स ने क्या कहा उपभोक्ता के बारे में, सैमुअल्स ने क्या कहा, तो कहा है कि एक उपभोक्ता उस समय संतुलन में होता है जब वो अपनी दी हुई आय तथा बाजार कीमतों से अधिकतम संतुष्टि प्राप्त कर लेता है है। यानी कहने का मतलब है कि सैमुअल्सन ने, सैमुअल्सन ने कहा है कि उपभोक्ता उस समय की संतुलन को दर्शाता है, उस समय संतुलन में होता है जब कीमतों से अधिकतम संतुष्टि यानी वस्तुओं से अधिकतम संतुष्टि क्या किया जाए, प्राप्त किया जाए। दूसरा सवाल है कि उपयोगिता क्या कहलाती है, उपयोगिता है क्या, उपयोगिता है क्या। तो कहा गया है कि किसी वस्तु की उपयोगिता उसकी किसी आवश्यकताओं को संतुष्ट करने की क्षमता है। किसी वस्तु की उपयोगिता उसकी आवश्यकताओं को संतुष्ट करने की क्षमता है और वस्तु की जितनी ज्यादा आवश्यकता होती है उस वस्तु से उतनी ही अधिक उपयोगिता प्राप्त होती है। जाहिर सी बात है कि जिसकी ज़्यादा आपको ज़रूरत होगी उससे ज़्यादा से ज़्यादा आप उपयोगिता प्राप्त करना चाहते हैं। अगर इसको एग्जाम्पल के माध्यम से अगर आप समझना चाहते हो तो मान लीजिए कि अगर आप रोटी खाते हैं, जाहिर सी बात है आप खाना ज़रूर खाते होंगे, तो अगर आप एक रोटी खाते हैं, जब आपको भूख लगा हुआ होगा तो अगर आप पहली रोटी खाइएगा तो उससे सबसे ज़्यादा उपयोगिता आपको प्राप्त कीजिएगा। जैसे जैसे रोटी की मात्रा आपकी बढ़ती जाएगी, उपयोगिता जो होगी उससे क्या होते चला जाएगा, कम होते जाएगा। यानी जैसे जैसे आपका पेट भरता चला जाएगा, उपयोगिता आप उससे कम प्राप्त करना शुरू कर देंगे। तो कहा गया है कि किसी वस्तु की उपयोगिता उसकी आवश्यकता के संतुष्ट करने पर निर्भर करता है, याद रखिएगा। और वस्तु की जितनी ज़्यादा आवश्यकता हो, क्योंकि आपको भूख लगा हुआ था तो पहली वस्तु, पहली रोटी की सबसे ज़्यादा आपको ज़रूरत होगी, तो कहा जा सकता है कि उस वस्तु से उतनी ही अधिक, यानी जितना ज़्यादा जिस चीज़ की ज़रूरत होती है उससे ज़्यादा से ज़्यादा हम उससे उपयोगिता प्राप्त करने की कोशिश कहलाते हैं और यही उपयोगिता कहलाता है। आगे दिया गया है कि उपयोगिता इच्छा की तीव्रता का फलन है, याद रखिएगा। आगे हम लोग फलन के बारे में भी पढ़ेंगे, उपयोगिता के फलन के बारे में भी। और यहाँ पे बताया गया है कि उपयोगिता इच्छा की तीव्रता का फलन होता है, है उपभोक्ता में किसी वस्तु विशेष के प्रति उपभोग की तीव्रता यानी इंटेंसिटी ऑफ कंजप्शन जितनी अधिक होगी, उपभोक्ता को उस वस्तु से उपभोग से उतनी ही अधिक उपयोगिता प्राप्त हो गई। जो एग्जाम्पल आपको हमने दिया रोटी के, कि जितनी ज़्यादा अगर आपको भूख लगी होगी तो पहली रोटी से जितनी ज़्यादा आपको संतुष्टि प्राप्त होगी, वैसे वैसे जैसे जैसे रोटी की मात्रा कम होती जाएगी वो धीरे धीरे कम होती चली जाएगी। फ्रेजर ने भी कहा, क्योंकि यहां से इस तरह से सवाल पूछे जाते हैं जो राइटर्स के नाम होते हैं, याद रखिएगा यहां से सबसे ज्यादा सवाल पूछे जाते हैं। तो फ्रेजर्स ने उपयोगिता को इच्छा करना, आपके एग्जाम में कहा जा सकता है, पूछा जा सकता है किसने कहा था कि उपयोगिता केवल इच्छा करना है, तो आपके ऑप्शन में नाम होगा फ्रेजर का नाम होगा। तो इस तरह से सवाल, और बिहार बोर्ड के बच्चों को खास करके इस तरह से करीब पांच से छह, याद रखिएगा आपके एमसीक्यू में पांच से छह मिनिमम, याद रखिएगा मिनिमम, मैक्सिमम की बात नहीं मैं बता रहा हूं, मिनिमम पांच से छह राइटर्स के नाम इस तरह से जरूर पूछते रहे कि ये कथन किसके द्वारा कहा गया, ये अवधारणाएं किसके द्वारा दी गई, तो ये आपके लिए वीवीआई हो जाएगा। सैमुअल्सन ने क्या कहा और फ्रेजर ने क्या कहा। आगे देखा गया है कि उपयोगिता की विशेषताएं क्या-क्या होती है। चलिए हम लोग विशेषताओं को हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहली भी विशेषता है कि उपयोगिता एक मनोवैज्ञानिक धारणा है, मन की अवधारणा है, आपके मन पे डिपेंड करेगा। याद रखिएगा कि कोई चीज कम या ज्यादा, याद रखिए मन की अवधारणा में कम और ज्यादा का अनुमान जरूर लगाया जा सकता है। दूसरा है उपयोगिता व्यक्ति परक होता है। बिल्कुल हर एक लोगों का अपना अपना व्यक्ति परक है। अगर कोई चीज आपको अच्छा लग रहा हो तो ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि सबको वो चीज अच्छा ही लग रहा हो। हो सकता है वो हमें अच्छा ना लग रहा हो, या जो चीज हमें अच्छा लग रहा हो वो चीज आपको अच्छा नहीं लग रहा हो। जैसे अभी हम आपको पढ़ा रहे हैं economics, हो सकता है कि आपके मन में चल रहा हो economics पढ़ना क्या जरूरी है? पढ़ना बिल्कुल जरूरी है। तो कहा गया कि सोच अलग-अलग हो जाती है, इसीलिए बताया गया कि उपयोगिता जो है वो व्यक्ति परक होती है। तीसरा है उपयोगिता समय तथा स्थान के साथ बदलती रहती है। जाहिर सी बात है कि समय और स्थान के साथ आपकी उपयोगिता जरूर बदलते रहेगी, परिस्थिति के अनुसार भी उपयोगिता जो है वो आपस में बदल चल, बदलती चली जाती है। चौथा दिया जा रहा है कि उपयोगिता नैतिक सिद्धांतों से प्रभावित नहीं होता है। नैतिक सिद्धांतों से प्रभावित नहीं होता है, यानी कोई व्यक्ति अगर चोरी करता है, कोई बदमाशी करता है, कोई मारपीट करता है, तो वो उससे प्रभावित नहीं होगा, याद रखिएगा। उपयोगिता कारण तथा संतुष्टि परिणाम है। उपयोगिता क्या है? कारण है, और उसका संतुष्टि होना, उससे अगर आपको संतुष्टि मिल जाता है तो वही उसका आपका रिजल्ट है। परिणाम का मतलब क्या होता है? वही उसका आपका रिजल्ट हो जाएगा। अब उपयोगिता को मापा गया, उपयोगिता के दो भागों में बांटा गया है, कौन कौन सा? तो गणनावाचक जिसे हम लोग कार्डिनल कहते हैं, और दूसरा क्रमवाचक जिसे ऑर्डिनल कहा जाता है, याद रखिएगा। और ये भी आपके एग्जाम के लिए वीवीआई है, पूछा जाता है कि उपयोगिता की माप कितनी होती है। दो मापना है, एक गणनावाचक और एक क्रमवाचक। अब कहा गया है कि प्रोफेसर मार्शल ने इसके बारे में क्या कहा, यानी गणनावाचक के बारे में प्रोफेसर मार्शल ने कहा कि उपयोगिता को गणनावाचक बताया गया और कहा गया कि उपयोगिता को मुद्रा के माध्यम से मापा जा सकता है। अगर उपयोगिता को किसने कहा था कि उपयोगिता को मुद्रा के माध्यम से मापा जाए, इस तरह के सवाल आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आपको आंसर लगा लेना होगा। मार्शल ने कहा था कि उपयोगिता को हम लोग मुद्रा के माध्यम से क्या कर सकते हैं, मेजर किया जा सकता है, और संख्या के आधार पे कम और अधिक प्राप्त कर सकते हैं, संख्या के आधार पे इसे हम लोग बांट सकते हैं, ये बताया गया है। वहीं प्रोफेसर हिक्स ने क्या कहा, कहा कि उपयोगिता की गणनावाचक माप से सहमत नहीं थे, यानी जो, जो बात मार्शल ने बताया उससे जो प्रोफेसर हिक्स थे वो संतुष्ट नहीं थे, क्या कि नहीं ये गलत चीज है, ठीक है, इनकी अपनी अवधारणा है और ऊपर मार्शल की अपनी अवधारणा है, क्योंकि अभी आपने उपयोगिता की बताया गया है कि व्यक्ति परक होता है, और व्यक्ति परक का एक सबसे बड़ा आपको एग्जाम्पल यहीं पे देखने को मिल गया कि मार्शल का अपना सोच है और हिक्स का अपना सोच है। हिक्स जो है वो मार्शल की बातों से में विश्वास नहीं रखते हैं, कहा जाता है कि वो उससे सहमत नहीं थे। उनका मानना है कि उपयोगिता एक मनोवैज्ञानिक विचार है। उपयोगिता क्या है? तो मनोवैज्ञानिक विचार है जिसे संख्या के रूप में आप व्यक्त नहीं कर सकते हैं। मन की बातों को आप संख्या के रूप में व्यक्त नहीं कर सकते हैं। संतुष्टि के उच्च अथवा निम्न स्तर के आधार पर इसे केवल क्रम में दिया गया है, यानी संतुष्टि के आधार पे इसे क्रम में कर सकते हैं, न कि संख्या के आधार पे, न कि काउंटिंग के आधार पे। यही बात प्रोफेसर हिक्स ने लोगों को बताया, जो कि मार्शल की बातों से ये सहमत नहीं थे। आगे दिया गया है कि कौन-कौन सा धारणाएं हैं जिसे हम लोग कॉन्सेप्ट ऑफ यूटिलिटी के नाम से जानते हैं, और ये सवाल आपके बोर्ड में पूछा गया है कि कॉन्सेप्ट ऑफ यूटिलिटी यानी कहने का मतलब हो गया उपयोगिता की धारणाएं, अब धारणाएं बताइए। तो सबसे पहला है सीमांत उपयोगिता और दूसरा है कुल उपयोगिता। देखते हैं सीमांत और कुल में क्या अंतर है। सबसे पहला जो टॉपिक है वो कौन सा है, तो कुल उपयोगिता है। कुल उपयोगिता यानी टोटल यूटिलिटी, याद रखिएगा टोटल यूटिलिटी। लेकिन वहां पे जो हम पीछे देखे थे तो वहां पे दिया गया था पहले सीमांत और बाद में कुल, तो कोई बात नहीं है पहले, लेकिन हमें पहले कुल उपयोगिता को पढ़ना जरूरी है, तब जाकर के आपको सीमांत उपयोगिता समझ में आएगा। तो कुल उपयोगिता होता क्या है, तो कहा गया है कि उपभोग की सभी इकाइयों के उपभोग से उपभोग उपभोक्ता को, चलिए उपभोग की सभी इकाई, तो उपभोग की सभी इकाई ये है, याद रखिए ये क्या है, उपभोग की सभी इकाई है, से उपभोक्ता को जो प्राप्त होती है उपयोगिता जो प्राप्त होगी, यानी सभी इकाई से, तो सभी इकाई से जो उपयोगिता प्राप्त होगी यही कहलाता है कुल उपयोगिता कहलाता है। यानी हर एक वस्तु की उपयोगिता को क्या करते चला जाएगा, जोड़ते हुए चले जाएंगे। इससे जितना प्राप्त हुआ, फिर इससे जितना प्राप्त हुआ, फिर इससे जितना प्राप्त हुआ, इन सभी को आपस में जोड़ते चले जाएंगे, तो ये होगा हमारा कुल उपयोगिता कहलाएगा। जैसे मान लीजिए कि पहली वस्तु को आपने खाया, मान लीजिए कि आपने संतरा ही खाया, हमने एग्जाम्पल रोटी का भी दिया, आप संतरा का भी दे लेते, थोड़ा सा मुंह मीठा भी कर लेते हैं। तो कहा जाता है कि अगर आपने पहली, पहला संतरा खाया आपको सीमांत उपयोगिता 40 आया, दूसरा संतरा खाया सीमांत उपयोगिता 30 आया, तीसरा संतरा आपने खाया सीमांत उपयोगिता 20 आया। अब इन तीनों को जब आपस में जोड़ा जाए तो 40 और 30 70 और 20 90, तो यहां पे आ गया कि तीन संतरे खाने से आपको टोटल यूटिलिटी कितनी प्राप्त हुई, यानी कुल उपयोगिता कितना प्राप्त हुआ, तो वो 90 प्राप्त हुआ। तो आपको I hope समझ में आ रहा होगा कि टोटल यूटिलिटी यानी कुल उपयोगिता क्या कहलाती है। यानी जैसे जैसे आपकी इकाइयों की मात्रा, जैसे जैसे वस्तु की मात्रा बढ़ती चली जाएगी, कुल उपयोगिता भी क्या होगा, बढ़ते चला जाएगा। लेकिन एक ऐसा समय आएगा जब कुल उपयोगिता स्थित हो जाएगी, लेकिन वस्तु की मात्रा बढ़ाने पे फिर कुल उपयोगिता क्या होती चली जाएगी, घटती चली जाएगी। ये कब घटती चली जाएगी, इसके लिए आपको सीमांत उपयोगिता जानना होगा। तो आते हैं हम लोग सीमांत उपयोगिता पे।
कहा गया है कि सीमांत उपयोगिता किसे कहते हैं, मार्जिनल यूटिलिटी किसे कहा जाता है। तो कहा गया कि किसी वस्तु के एक अतिरिक्त इकाई के उपयोग, एक अतिरिक्त इकाई कितना बढ़ गया, एक, फिर यहां से ये कितना बढ़ गया, एक, फिर एक एक बढ़ा रहे हैं। तो कहा गया है कि एक अतिरिक्त इकाई से अतिरिक्त उपयोगिता जो मिलती है, यानी कहने का मतलब है कि पहली वस्तु से कितनी उपयोगिता मिली, 40। जैसे जैसे आप संतरा खाते जाइएगा, संतरा के प्रति आपकी संतुष्टि कम होती चली जाएगी। कहने का मतलब है कि आपका पेट भरते चला जाएगा, तो आप संतरा धीरे धीरे कम खाना कर, कर देंगे। तो कहा गया है कि एक अतिरिक्त इकाई बढ़ाने से जो उपयोगिता प्राप्त होगी, पहली संतरा खाया 40 उपयोगिता, दूसरा संतरा खाया उससे 30 उपयोगिता आपको प्राप्त हुआ, तीसरी खाने से आपको 20 उपयोगिता प्राप्त हुआ। यही कहलाता है सीमांत उपयोगिता कहलाता है। अब कहा गया है कि अब सीमांत उपयोगिता शून्य कब होगा। कहा गया कि आपका पेट पूरी तरह से भर गया, मान लीजिए कि आपने 5 संतरे खाए और आपका पेट पूरी तरह से भर गया, इसका मतलब है कि आपको पूर्णतः संतुष्टि हो गए, यानी पूर्ण तृप्त हो गए, पूर्ण तृप्त यानी वहां पे सीमांत उपयोगिता। अब आपको संतरा अगर दे दिया जाए तो अब आप उसे नहीं खा पाइएगा। तो जब आप उसे नहीं खा पाइएगा तो जो संतरा एक्स्ट्रा जब आपके पास बचता हुआ चले जाएगा वो ऋणात्मक होते चला जाएगा, यानी वो बर्बाद होते चला जाएगा। इसे हम लोग कहते हैं ऋणात्मक उपयोगिता कहलाता है। तो आपको दोनों समझ में आ गया। कुल उपयोगिता कैसे निकालेंगे, तो कुछ नहीं, सीमांत उपयोगिता को आपस में जोड़ते चले जाइए, कुल उपयोगिता मिलेगा। और कुल उपयोगिता बाद वाले कुल उपयोगिता में से पहले वाले कुल उपयोगिता को अगर घटाते चले जाइएगा तब आपको सीमांत उपयोगिता मिलेगा। अब सवाल उठता है कि सर एग्जाम में प्रश्न कैसे पूछते हैं, आगे वो देखने को मिलेगा एग्जाम में प्रश्न कैसे पूछे जाएंगे। अब कहा गया है कि दोनों में क्या संबंध है, यानी एमयू मार्जिनल यूटिलिटी और टीयू टोटल यूटिलिटी में क्या संबंध है। तो कहा गया है कि जब सीमांत उपयोगिता धनात्मक यानी पॉजिटिव या घट रही हो, याद रखिएगा सीमांत उपयोगिता या तो बढ़ रही हो या घट रही हो, तब कुल उपयोगिता बढ़ती जाती है, यानी कुल उपयोगिता क्या होती चली जाएगी, बढ़ती चली जाएगी। और जब सीमांत उपयोगिता शून्य होती है तब कुल उपयोगिता अधिकतम होती चली जाती है, और जब सीमांत उपयोगिता ऋणात्मक होती है तब कुल उपयोगिता जो होगी वो घटने लगेगी। अब इस ग्राफ के माध्यम से हम लोग देखेंगे। चलिए, तो ये दिया गया है वस्तु इकाई, सॉरी वस्तु की मात्रा यहाँ पे दिया गया है और उसका ये दिया गया है एमयू दिया गया है, क्या दिया गया है, और टीयू दिया गया है। एमयू यानी मार्जिनल यूटिलिटी और टीयू का मतलब होता है टोटल यूटिलिटी। देखते हैं, अब देखिए कि पहला संतरा खाने से, एक नंबर है तो पहला संतरा खाने से आपकी ये जो होगा मार्जिनल यूटिलिटी और टोटल यूटिलिटी दोनों पे क्या है, सेम है। दूसरा संतरा आपने खाया, देखिए ये जो नीचे वाला ग्राफ है ये एमयू को बता रहा है और ये ऊपर वाला जो ग्राफ है ये आपको टीयू को बता रहा है, टोटल यूटिलिटी को बता रहा है। तो ध्यान से देखिएगा, दूसरा संतरा आपने खाया तो मार्जिनल यूटिलिटी घट गया, लेकिन टोटल यूटिलिटी क्या हो रही है, बढ़ रही है। तीसरा संतरा आपने खाया, फिर मार्जिनल यूटिलिटी घट रही है और ये क्या हो रहा है, टोटल यूटिलिटी बढ़ रहा है। इसीलिए बोल रहा है कि उपयोगिता अभी पॉजिटिव है, या तो सीमांत उपयोगिता क्या हो रहा है, सीमांत उपयोगिता तो घट रहा है हमारा। अब आइए चौथे संतरे खाने पे, चौथे संतरे खाने पे यहां पे देखिए ये कितना हो गया, 100 हो गया। अब आपने पांचवा संतरा खाया, पांचवें संतरे पे दोनों आपस में क्या हो गया, चौथे और पांचवा दोनों यूटिलिटी अब आपका संतुष्टि प्राप्त हो गया। अब आपको छठा जैसी संतरा दे दिया गया, आपने इसका इस्तेमाल ही नहीं किया, आपने इसका इस्तेमाल नहीं किया तो ऋणात्मक हो गया। आपने जब इसका इस्तेमाल नहीं किया तो ऋणात्मक हो गया, तो जैसे ये ऋणात्मक होगा टोटल यूटिलिटी यहां से क्या होते चला गया, घटते चला गया। फिर आपको दे दिया गया सातवां संतरा जिसका इस्तेमाल भी आपने नहीं किया, तो फिर टोटल यूटिलिटी क्या होते चला गया और नीचे की ओर घसकते चला जाएगा। तो कहने का मतलब यही हो गया कि जब तक ये मैक्सिमम कब हो जाएगा, जब दोनों, जब पूरी तरह से ये क्या हो, जब सीमांत उपयोगिता शून्य हो जाती है तब कुल उपयोगिता क्या हो जाएगी, अधिकतम। सीमांत उपयोगिता शून्य का मतलब क्या हो गया, ये देखिए सीमांत उपयोगिता कहाँ हो गया, ये, ये जीरो है ना, तो सीमांत उपयोगिता जब जीरो हो जाएगी तो टोटल यूटिलिटी क्या हो जाएगी, मैक्सिमम हो जाएगी। टोटल यूटिलिटी उस समय क्या हो जाएगी, मैक्सिमम हो जाएगी। आगे आते हैं गोसेन के प्रथम नियम और गोसेन के दूसरा नियम, ये दोनों से सवाल आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं गोसेन के नियम। चलिए पहले नियम को समझते हैं। तो कहा गया है कि जैसे जैसे हम किसी वस्तु की अधिक इकाई का उपयोग करते हैं वैसे वैसे उत्तरोत्तर इकाई से प्राप्त सीमांत उपयोगिता क्रमशः घटती जाती है। पीछे हमने देख लिया कि जैसे जैसे आपने संतरा बढ़ा रहे थे, जैसे जैसे आप संतरा बढ़ा रहे थे सीमांत उपयोगिता क्या होती चली जा रही थी, घटती चली जाती है। इसी को सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम कहा जाता है या इसी को ह्रास मान नियम, ह्रास मान उपयोगिता नियम कहा जाता है। और यही बात गोसेन का प्रथम नियम हमें बताता है। यह सवाल आपके एग्जाम में पूछा गया है कि गोसेन के प्रथम नियम को लिखिए। तो गोसेन के प्रथम नियम यही बताता है कि जैसे जैसे आपकी उपयोगिता की इकाई, इकाई की मात्रा बढ़ती चली जाएगी, सीमांत उपयोगिता घटती जब चली जाएगी, इसे हम लोग गोसेन के प्रथम नियम कहते हैं।
आगे है कि गोसन के दूसरा नियम क्या कहता है, तो कहा गया है कि गोसन के दूसरे नियम को समसीमांत, याद रखिएगा समसीमांत उपयोगिता के नियम भी कहते हैं। तो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि गोसन के दूसरे नियम को किस नियम के नाम से जानते हैं, तो इसे हम लोग समसीमांत उपयोगिता के नियम के जानते हैं, या इसी को प्रतिस्थापन नियम भी कहा जाता है। प्रतिस्थापन नियम, या यह नियम हमें क्या बताता है, तो यह स्पष्ट करता है कि एक उपभोक्ता अधिकतम संतुष्टि प्राप्त करने के लिए अपनी आय को विभिन्न वस्तुओं पर इस प्रकार व्यय करेगा कि प्रत्येक वस्तु पे खर्च कई रुपए की अंतिम इकाई से प्राप्त होने वाली सीमांत उपयोगिता आपस में बराबर हो जाएगी। यानी अंतिम इकाई से जो प्राप्त उपयोगिता होगी वो सीमांत उपयोगिता के बराबर हो जाएगी। यही गोसेन का दूसरा नियम हमें बताता है और यहां से सवाल आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। चलिए तीसरा जो सवाल है वो दिया गया यहाँ पे कि एकदिष्ट अधिमान यानी मोनोटोनिक, याद रखिएगा मोनोटोनिक प्रेफरेंस किसे कहा जाता है, तो कहा गया है कि एक उपभोक्ता को वस्तुओं के विभिन्न बंडलों में से उस बंडल को अधिमान देना है। अधिमान कहने का मतलब प्रीफरेंस, अधिमान कहने का मतलब क्या हो गया, प्रीफरेंस, यानी उसे महत्व, अगर नॉर्मल भाषा में इसे बोला जाए तो महत्व देता है जिसमें इन वस्तुओं में से कम से कम एक वस्तु की अधिक मात्रा हो और दूसरे बंडल की तुलना में दूसरी वस्तु की मात्रा भी कम ना हो। यानी कहने का मतलब है कि अगर आपको 10 वस्तुएं दे दी जाए और 10 वस्तुओं में से उसमें अलग-अलग मात्रा रख दी जाए तो आप उसी मात्रा को चुनिएगा जिसमें उसकी संख्या ज़्यादा होगी और ज़्यादा वाले चुनने के अनुसार दूसरी मात्रा में कमी ना हो, तो इसी को हम लोग कहते हैं मोनोटोनिक प्रीफरेंस कहा जाता है, यानी एक दिष्ट अभि अधिमान कहा जाता है। आगे दिया गया है कि उदासीनता वक्र अथवा तटस्थता वक्र या अनधि वक्र। देखिए एक ही चीज का अलग-अलग, NCERT किताब में कुछ अलग नाम देगा, रेफरेंस बुक में अलग नाम देता है। तो देखा गया है कि सब एक ही नाम को अलग-अलग नामों से कहा गया है, या तो उदासीनता वक्र कहिए, या तो तटस्था वक्र किए, या इसे अनधिमान वक्र किए कहिए। हिंदी में तो अलग-अलग है, लेकिन इंग्लिश में एक ही वर्ड होता है इंडिफरेंस कर्व। तो याद रखिएगा कि कहीं-कहीं आपके लिए इंग्लिश वर्ड भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाए। तो जो बच्चे हिंदी मीडियम से पढ़ रहे हैं, जो हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि आप थोड़ा सा इंग्लिश वर्ड का भी इस्तेमाल जरूर करेंगे, क्योंकि कहा गया है कि अगर आप आगे चल करके आप किसी कंपटीशन की तैयारी करते हैं तो प्रीफरेंस जनरली किसको दिया जाता है, इंग्लिश वाले को ही दिया जाता है। तो इंग्लिश में देखिए एक ही नाम है इंडिफरेंस कर्व, और हिंदी में देखिए इसका तीन-तीन नाम दे दिया गया है। तो कंफ्यूजन ना हो, इसीलिए यहाँ पे आपको ये वर्ड थोड़ा सा पकड़ना होगा। आते हैं इंडिफरेंस कर्व के बारे में। तो क्या होता है, तो हिक्स एवं एलन ने उदासीनता वक्र की विचारधारा प्रस्तुत की। चलिए, ये वक्र के बारे में लोगों को किसने बताया, सवाल पूछा जा सकता है और पूछा गया भी है, सॉरी सवाल पूछा गया है 2023 के प्रश्न को उठा करके आप देखिएगा तो यहाँ पे ये सवाल पूछा गया है कि उदासीनता वक्र की विचारधारा किसके द्वारा प्रस्तुत की गई है, हिक्स और एलन के द्वारा पूछा गया है, दिया गया है। हो सकता है कि वहां पे दोनों नाम ना हो, एक ही नाम दिया गया हो, तो उसको भी आपको याद रखना होगा। मेयर्स ने क्या कहा उदासीनता वक्र के बारे में? मेयर्स ने कहा कि उदासीनता वक्र दो वस्तुओं के ऐसे विभिन्न संयोगों को बताती है जिनसे किसी व्यक्ति को समान संतोष प्राप्त हो या समान संतुष्टि प्राप्त हो। ये कथन मेयर्स के द्वारा दिया गया है। अब यहाँ पे देखिए ग्राफ के माध्यम से यहाँ पे बार-बार एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं। अब यहाँ पे समझिएगा कि दिया गया है वस्तु वाई और वस्तु एक्स, कहा गया है कि वस्तु एक्स है, अगर आप मान लीजिए किसी खेत पे खेती करते हैं और एक खेत के बगल में दूसरा खेत है और दोनों खेत पे अलग-अलग या एक ही खेत में सपोज दो अलग-अलग खेत नहीं है, अगर मान लीजिए कि एक खेत में आप कोई प्रोडक्शन कर रहे हैं तो कहा गया है कि दो भागों में इसको बांट दीजिए सपोज, ठीक है। अब यहाँ पे हो गया वस्तु एक्स और वस्तु वाई और आप इसका प्रोडक्शन कर रहे हैं। समझिएगा ध्यान से, थोड़ा सा टाइम आपका लगेगा लेकिन आपको परमानेंट ये समझ में आ जाएगा और जहां से आपको उदासीनता वक्र के लिए सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे बोला गया है कि वस्तु एक्स, अगर वस्तु एक्स की एक मात्रा है तो वस्तु वाई की कितनी मात्रा है, 20 मात्रा है। अगर वस्तु एक्स की मात्रा बढ़ा दिया गया तो वस्तु वाई की मात्रा क्या हो गई, घट गई। यानी अगर आप खेत पे खेती कर रहे हैं, एक ही खेत में दो चीज उगा रहे हैं, तो जैसे जैसे इसकी मात्रा बढ़ाते जाएंगे आप ये धीरे धीरे क्या होते चला जाएगा, घटते चला जाएगा। इसी चीज को ऐसे इस कर्व के अनुसार दर्शाया गया है कि जैसे जैसे x की मात्रा बढ़ती चली जाएगी y की मात्रा में क्या होती चली जाएगी, कमी होती चली जाएगी। और आगे इसके बारे में बताया गया है कि ये एक दूसरे को कभी नहीं काटता है, ये भी याद रखिएगा। यहां आपको मिलेगा इस चीज के बारे में पूरी जानकारी कि उदासीनता वक्र की विशेषताएं क्या है। तो पहला विशेषता है कि उदासीनता वक्र बाएं से दाएं, देखिए यहां पे बाएं से दाएं, बाएं से दाएं की ओर क्या बोला जा रहा है, बाएं से दाएं की ओर नीचे गिरता है। उदासीनता वक्र का ढाल ऋणात्मक होता है, घटते हुए जाएगा, इसका ढाल क्या होगा, घटते हुए जाएगा। और एक उपभोक्ता के दो उदासीनता वक्र एक दूसरे को कभी नहीं काटते हैं। बताइए ये आपको कभी नहीं काटेंगे। एक उदासीनता वक्र दूसरे वस्तु के उदासीनता वक्र को कभी नहीं काटेगा, यही चीज यहाँ पे बताया जा रहा है। साथ ही साथ उदासीनता वक्र कभी किसी अक्ष को स्पर्श नहीं करेगा। अक्ष यानी दो ही अक्ष होते हैं, जब आप ग्राफ पढ़िएगा तो उसमें आपको दो अक्ष यानी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, देखिए यहीं पे आकर के ये रुक जा रहा है, रुक रहा है, आपको दिखाई दे रहा होगा। क्या इस एक्स एक्सिस को टच किया? नहीं टच किया। इस वाई एक्सिस को टच किया? नहीं टच किया। तो अगर आपको ग्राफ याद रहेगा तो आसानी से आप विशेषताएं लिख सकते हैं। कौन-कौन सी विशेषताएं? तो बाएं से दाएं नीचे की ओर ढलान हो जाएगा। दूसरा चीज होगा कि एक दूसरे को कभी नहीं काटता है। तीसरा चीज हो जाएगा कि एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को कभी टच नहीं करता है। और जब ये नीचे की ओर ढाल होगा तो जाहिर सी बात है कि ये ऋणात्मक हो जाएगा। तो चार पॉइंट तो आपको ग्राफ से ही पता चल गया। तो ग्राफ अगर आपके माइंड में रहेगा तो आपको आसानी से उदासीनता वक्र का सारी विशेषताएं लिख लीजिए। दूसरा है उदासीनता वक्र गोलाकार भी हो सकता है, मे बी, मे बी और मे नॉट भी बोला जा सकता है। तो उदासीनता वक्र जो होगा वो गोलाकार भी हो सकता है और उदासीनता वक्र उपयोगिता के उच्च स्तर को प्रदान करता है। उपयोगिता जो है वो उदासीनता जो वक्र है उपयोगिता के उच्च स्तर को क्या करेगा, प्रदान करता है। तो आपको देखिए विशेषताएं काफी आसान मात्रा में, आसान, आसान भाषा आपने समझ लिया होगा। अब आगे है कि सीमांत प्रतिस्थापन किसे कहते हैं, यानी मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशंस यानी एम आर एस। इसलिए देखिए ये भी आपके लिए वी वी आई है और यहां से सवाल आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। तो कहा गया है कि किसी वस्तु की एक अतिरिक्त इकाई प्राप्त करने के लिए उपभोक्ता दूसरी वस्तु की जितनी इकाइयों को छोड़ता है उसे सीमांत प्रतिस्थापन दर कहते हैं। अभी पीछे हमने आपको बताया कि जैसे जैसे अगर वस्तु x की मात्रा बढ़ाते जाएंगी, y की मात्रा क्या होती चली जाएगी, घटती चली जाएगी। तो वही कहा गया है कि दूसरी वस्तु की जितनी मात्रा कम होगी, दूसरी वस्तु की जितनी मात्रा अगर पहली वस्तु को बढ़ा रहे हैं तो दूसरी वस्तु घटेगी, और दूसरी वस्तु की जितनी मात्रा घटेगी यही मात्रा घटने की चीज को हम लोग क्या कहते हैं, सीमांत प्रतिस्थापन दर यानी एम आर एस कहते हैं, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशंस कहा जाता है। अब लेफ्टविच नामक एक व्यक्ति थे, उन्होंने बोला कि एक्स की वाई के लिए, एक्स की वाई के लिए देखिए लिखना होगा इस तरह से, एक्स की वाई के लिए अगर आपको लिखना होगा तो ऐसे लिखाएगा, एक्स के वाई के लिए सीमांत प्रतिस्थापन दर वस्तु की मात्रा है जिसका एक्स के प्रत्येक अतिरिक्त इकाई को त्यागना पड़ेगा, याद रखिएगा। अब यहां पे देखिए क्या है, कहा गया है। अब इस तालिका को समझिएगा, इस तालिका में देखिए क्या दिया गया है। तो कहा गया है कि वस्तु एक्स और वस्तु वाई, पीछे हमने देखा था वस्तु एक्स को कैसे बढ़ाया जाए, तो वस्तु एक्स को बढ़ा दिए, वस्तु वाई घट रहा है, फिर वस्तु एक्स बढ़ाएं, फिर वस्तु वाई क्या हो रहा है, घट रहा है। तो कहा गया है कि जब आपको एमआरएस निकालना होगा तो क्या दिया गया है, delta Y ratio delta X. Delta कहने का मतलब क्या होता है, उसके परिवर्तन को बताता है। याद रखिएगा ऐसे सिंबल को हम लोग डेल्टा कहते हैं, ऐसे सिंबल को जनरली हम लोग क्या कहते हैं, डेल्टा, और इसका मतलब होता है चेंज। याद रखिए इसका मतलब क्या होता है, बदलाव, परिवर्तन होता है। तो चेंज इन वाई और चेंज इन एक्स क्या होगा, इसके रेशियो को बताया जा रहा है। तो चेंज इन वाई, वाई में कितना हुआ चेंज, पांच, फिर कितना चेंज हुआ चार, फिर कितना चेंज हुआ तीन, फिर दो और फिर एक। देखिए यहाँ पे तो पहले देखिए जब यहाँ पे एम आर एस से एक्स वाई की बात बोली जाएगी तो पहले आपको वाई को लिखना होगा और बाद में आपको एक्स को लिखना होगा, क्योंकि यहां से भी इंपॉर्टेंस आपके सवाल एग्जाम में लिखने का तरीका होता है। ये नहीं कि किसी को ही पहले लिख दिया जाए और किसी को बाद में लिख दिया जाए। जिसका नाम पहले है उसको बाद में या फ्रैक्शन में, और जिसका नाम आपका पहले बाद में दिया उसको पहले लिखना पड़ता है। चलिए अब इसमें आइए, वस्तु एक से कितने का अंतर एक, कितने का अंतर एक, कितने का अंतर एक, कितने का अंतर एक, कितने का अंतर एक हो गया। तो आपको आई होप समझ में आ जा रहा है। देखिए यहाँ से फाइव है, यहाँ से फोर है, यहाँ से थ्री है, यहाँ से टू है, यहाँ से वन है, और ये सब का तो वन ही वन दिया हुआ है ना। तो एक्स में कितना का परिवर्तन हो रहा है, एक का, और वाई में कितने का, तो एक घटते हुए चला जा रहा है। आगे दिया हुआ कि छठे संयोग में सीमांत प्रतिस्थापन दर घटकर एक रेशियो एक हो गया। चलिए यहां पे देखिए छठे चीज में क्या दे रहा है, छठे चीज में दोनों का रेशियो क्या हो गया आपस में, बराबर हो गया। रेशियो यानी अनुपात, रेशियो यानी अनुपात जो होगा छठे छठे इकाई में क्या हो रहा है, सेम हो रहा है। तो जब छठे इकाई में दोनों सेम हो रहा है तो कहा गया है कि प्रथम संयोग से छठे संयोग स्पष्ट है कि x की y के लिए सीमांत प्रतिस्थापन दर क्या हो रही है, घट रही है। इसी को हम लोग ह्रासमान नियम कहते हैं, इसी को ह्रासमान सीमांत प्रतिस्थापन दर कहा जाता है। तो ग्राफ के माध्यम से भी देख लिए आपने, एक्सप्लेनेशन के माध्यम से भी देख लिया। कहा गया है कि घटती सीमांत प्रतिस्थापन दर के कारण उपभोक्ता को उदासीनता वक्र मूल बिंदु की ओर उन्नोत्तर होता है, जिसे हम लोग कन्वेक्स बोलते हैं, यानी मूल बिंदु से क्या होगा, दूर चला जाएगा। अब इसका एक फॉर्मूला भी होता है, M R S X Y कैसे निकाल सकते हैं, तो delta Y by delta X इसे हम लोग कहते हैं। और कहा गया है कि एम आर एस जो होगा वो सदैव क्या होगा, ऋणात्मक होगा, यानी marginal rate of substitution generally क्या होगा, ऋणात्मक होता है।
आगे दिया गया है कि उदासीनता वक्र विश्लेषण में उपभोक्ता के संतुलन की दो शर्तें। चलिए ये दो शर्तें एग्जाम में पूछा गया है। किसका शर्त है? तो उपभोक्ता के उदासीनता वक्र का, और यहाँ पे है सीमांत उपयोगिता। दो दो शर्त हम लोग पढ़ेंगे क्योंकि यहाँ से सवाल आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। चलिए देखते हैं। लिखा गया कि उदासीनता वक्र की कीमत रेखा को स्पर्श करता है। उदासीनता वक्र कीमत रेखा के स्पर्श को टच करेगा। अस्थायी संतुलन के लिए संतुलन बिंदु पर उदासीनता वक्र मूल बिंदु की ओर कन्वेक्स होता है। अभी ये हमने बताया कि मूल बिंदु से ये क्या होगा, दूर चला जाएगा। अब आते हैं हम लोग सीमांत उपयोगिता विश्लेषण में उपभोक्ता संतुलन की दो शर्तें। तो उपभोक्ता द्वारा खरीदी गई सभी वस्तुओं के लिए मुद्रा की एक इकाई की सीमांत उपयोगिताएं बराबर होनी चाहिए। सीमांत उपयोगिताएं क्या होनी चाहिए? बराबर होनी चाहिए। अब इसका देखिए ये फॉर्मूला याद रखिएगा, ये फॉर्मूला आपको याद रखना होगा। इसको लिखने का एक और तरीका, क्योंकि ये आपके एग्जाम में एमसीक्यू में दिया गया है, यहाँ से चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं और दे दिया जाता है कि सीमांत उपयोगिता विश्लेषण में उपयोगिता की जो शर्तें हैं उसका कौन सा नियम सही है। तो M U X by P X बराबर M U Y by P Y. अब इसको अलग अलग पी क्या बताएगा, तो पी जितनी वस्तु को आप छोड़ रहे हैं ना वो बताएगा, और एम यू यानी मार्जिनल यूटिलिटी हो जाएगा, एम यू यानी मार्जिनल सीमांत उपयोगिता हो जाएगा। इसको एक और तरीके से लिखा जा सकता है, कैसे लिखा जा सकता है, तो M U X into P Y बराबर M U Y into P X, इस तरह से भी लिखा जाता है। तो ये भी आपका सही है और ये भी आपका सही है। चलिए आगे है, मुद्रा की सीमांत उपयोगिता स्थिर होती है। मुद्रा की सीमांत उपयोगिता क्या हो जाएगी? स्थिर हो जाएगी। और संतुलन की दशा में मुद्रा की एक इकाई की सीमांत उपयोगिता के बराबर हो जाएगी। जब आपकी सीमांत मुद्रा की उपयोगिता जब इक्वल हो जाएगी तो संतुलन की दशा में वो भी आपस में क्या हो जाएगा? इक्वल हो जाएगा। अब आते हैं बजट रेखा या कीमत रेखा किसे कहा जाता है, वीवीआई है, और ये सवाल भी पूछे गए हैं। बजट रेखा या कीमत रेखा किसे कहा जाता है, तो बजट रेखा या कीमत रेखा वो रेखा है जो दो वस्तुओं के ऐसे सभी संयोगों को प्रदर्शित करता है जिन्हें उपभोक्ता की दी गई आय तथा वस्तु की कीमतों के साथ खरीदी जा सकती है। यानी जो आपको आय दिया गया है उस आय में आप उस वस्तु को खरीद सकते हैं, इसी को बजट रेखा या कीमत रेखा कहा जाता है। और जब इसको हम लोग रेखा के रूप में, जब इसको हम लोग ग्राफ के रूप में जब ग्राफ के रूप में इसे हम शो करेंगे तब इसी को हम लोग क्या कहते हैं, बजट रेखा या कीमत रेखा कहा जाता है। अब इसका एक समीकरण होता है और ये समीकरण आपके एग्जाम में पूछा गया है। पी एक्स अभी बता दिए, पी एक्स का मतलब क्या हो जाएगा, यानी जितनी मात्रा आपकी कम हुई है वो, एक्स क्या हो गया, वस्तु हो गया, पी वाई क्या हो गया, तो वही चीज आपको हो गया कि पी वाई जितनी मात्रा कम हुई है और वाई क्या हो गया आपका वस्तु की मात्रा हो गई, और एम क्या हो गया, तो एम उपभोक्ता की कुल आय को बताएगा। एम क्या बताएगा, कुल उपभोक्ता की आय की। तो आपको ये फॉर्मूला यहां पे याद रखना होगा, क्योंकि ये भी सवाल आपके एग्जाम में, देखिए यहां डॉट का मतलब मल्टीपल होगा, डॉट मतलब क्या समझिएगा, मल्टीपल समझिएगा, बड़ा एक्स हो जाएगा प्लस पी छोटा इंटू वाई बराबर एम। तो इस तरह से आपके एग्जाम में और सभी चीजों के बारे में आपको यहाँ पे दे दिया गया है। एक्स का मतलब वस्तु की प्रति इकाई कीमत, फिर ये एक्स का मतलब आपका हो जाएगा, पी एक्स का मतलब ये हो गया, और सिर्फ एक्स का मतलब वस्तु की मात्रा हो जाएगी। तो ये आपके इंपॉर्टेंट प्रश्न थे। अब इसके बाद हम लोग डिमांड पढ़ने वाले हैं। इसके बाद हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, डिमांड पढ़ने वाले हैं। तो डिमांड के लिए आपको नेक्स्ट पार्ट के वीडियो को आपको देखना होगा, और इसके बाद फिर हम लोग जब दो पूरी तरह से चैप्टर को समाप्त कर लिया जाएगा तब इसके बाद हम लोग एमसीक्यू को कवर करेंगे और क्वेश्चन आंसर को भी हम लोग कवर करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों और अपने ग्रुप में शेयर कीजिएगा। अगर Economics आपको अगर अच्छे ढंग से नॉर्मल तरीके से अपनी भाषाओं में समझना है तो हमारे साथ बने रहिएगा। धन्यवाद।